आइए आज हम आपको लेकर चलते हैं एक संपन्न ग्राम के विपन्न स्कूल की फर्श से अर्श तक की यात्रा पर। आपको लेकर चलते हैं 1950 में स्थापित एक विद्यालय की विकास यात्रा पर। वर्तमान में मस्ती की पाठशाला के नाम से सुविख्यात राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय Mehrasar Chachera, तहसील सरदार शहर, जिला Churu 2015 में जब उच्च माध्यमिक स्तर पर क्रमोन्नत हुआ तो संसाधन विहीन इस विद्यालय में नाम मात्र को विद्यार्थी थे। उदासीनता व निराशता से भरे बोझिल माहौल के कारण ग्राम में होते हुए भी चार दीवारी विहीन ये विद्यालय ग्रामीणों से दूर था एवं मवेशियों के अधिक नज़दीक था। आवारा पशुओं की शरणस्थली बने इस विद्यालय के दिन फिरने प्रारंभ हुए जब उच्च माध्यमिक स्तर की नई युवा एवं ऊर्जावान स्टाफ सदस्यों की टीम ने विद्यालय की दिशा व दशा को बदलने के संकल्प के साथ कार्य ग्रहण किया। सबसे बड़ी चुनौती थी विद्यार्थियों की निराशता एवं अभिभावकों की उदासीनता को दूर कर नई ऊर्जा का संचरण करना। सभी ने मिलकर कार्य योजना बनाई कि कैसे ग्राम को स्कूल में लाया जाए, कैसे विद्यार्थियों में आत्मविश्वास का संचरण किया जाए, कैसे स्टाफ सदस्यों की नैतिकता को उच्च आयाम पर पहुंचाया जाए, कैसे भामाशाहों को प्रेरित किया जाए, कैसे वीराने को गुलजार बनाया जाए, कैसे स्व अनुशासन व स्वाध्याय की बयार बहाई जाए। सर्वप्रथम विद्यार्थियों के मनोबल को बढ़ाने, उनके चहुमुखी विकास को सुनिश्चित करने के लिए प्रार्थना सभा का सशक्त बनाया गया। संगीत में सुरम्य प्रार्थना सभा को नैतिक शिक्षा एवं संस्कार संप्रेषण का साधन बनाया गया। स्टाफ सदस्यों की सक्रिय भागीदारी से प्रार्थना सभा में बच्चों के अभिव्यक्ति कौशल में जबरदस्त परिवर्तन देखने को मिला। प्रतिदिन बच्चों का जन्मोत्सव मनाकर उनके गौरव व महत्ता को रेखांकित किया गया। प्रार्थना सभा का संचालन अध्यापकों से विद्यार्थियों को हस्तगत हुआ। स्टाफ सदस्यों में नेतृत्व भावना विकसित करने एवं मेरा विद्यालय मेरी जिम्मेवारी का एहसास कराने हेतु अभिकल्पित प्रधानाचार्य योजना प्रारंभ की गई, जिसमें प्रतिदिन अलग अलग स्टाफ मेंबर विभागीय नियमों व निर्देशों को छोड़कर शेष सभी निर्णय लेने हेतु स्वतंत्र थे। टीम भावना का विकास होने लगा। शैक्षिक एवं सहशैक्षिक गतिविधियों में नवाचारों का असर दिखने लगा। 2016-17 से बोर्ड परीक्षा में निरंतर 100% परीक्षा परिणाम देते हुए विद्यालय ने फाइव स्टार रैंकिंग प्राप्त की और वो आज तक पिछले चार सालों से बरकरार है। जिले के उत्कृष्टतम विद्यालयों की अग्रिम पंक्ति में खड़ा होने का ये सफ़र विद्यालय स्टाफ के लिए गौरवान्वित करने वाला था। क्वालिटी के साथ साथ क्वांटिटी के साथ साथ बात थी क्वालिटी कंट्रोल की, और उसके लिए देखने में आया कि 2016-17 में जहां चार विद्यार्थी पिचहत्तर प्रतिशत से अंक अधिक प्राप्त कर सके थे, 2017-18 में ये संख्या बढ़कर 16 हुई, 2018-19 में 23 विद्यार्थी एवं 2019-20 में 28 विद्यार्थियों ने पिछहत्तर प्रतिशत से लेकर के और चौरानवे प्रतिशत अंक तक प्राप्त कर स्टाफ सदस्यों एवं ग्रामीणों को गौरवान्वित किया। गांव को विद्यालय से जोड़ने हेतु मां शारदे की मूर्ति स्थापना, मातृ सम्मेलन, सामुदायिक बाल सभा, पूर्व विद्यार्थी सम्मेलन, भामाशाह सम्मान, वार्षिकोत्सव, आशीर्वाद समारोह और भी कई कार्यक्रम आयोजित कर ग्रामीणों को आमंत्रित किया गया, उन्हें सम्मानित किया गया, उनसे सुझाव मांगे गए, कार्य योजनाएं बनाई गई, क्रियान्विति की गई, सकारात्मक परिणाम दिए गए। जन सहयोग प्रेरण हेतु स्थायी रूप से धन संग्रह हेतु पारदर्शी व्यवस्था के तहत अक्षय पेटिका योजना, जिसमें विद्यार्थी एवं अभिभावक स्वेच्छा से जब चाहें दान दे सकते थे और जिसका संचालन व प्रबंधन एसडीएमसी एवं एसएमसी के हाथ में था, से प्राप्त धन का उपयोग विद्यालय विकास हेतु होने लगा। पूरे विद्यालय कैंपस में कैमरे लगाए गए, कंप्यूटर कक्ष की स्थापना हुई, वाचनालय एवं पुस्तकालय पुस्तकालय का प्रभावी संचालन प्रारंभ हुआ। लैपटॉप, गार्गी पुरस्कार, जिले एवं राज्य स्तर की प्रतियोगिताओं में विद्यालय की धमक दिखने लगी। भामाशाहों के साथ साथ विभाग ने भी विद्यालय की त्वरित प्रगति को देखते हुए समसा से छह नए कक्षा कक्ष एवं वाणिज्य संकाय की सौगात से विद्यालय को अलंकृत किया। कभी जो विद्यालय प्रारंभ होते ही समाप्त हो जाया करता था, वो अब चार दीवारी, जल मंदिर, नलकूप आदि के बन जाने से हरितिमा की चादर ओढ़कर विस्तृत और मनहर हो गया था। 2019-20 में आई कोरोना आपदा को भी स्टाफ ने अवसर में बदला। विद्यालय को कोविड सेंटर बनाकर जहां अप्रवासी ग्रामवासियों को दिल जीते गए, वहीं मानसून की दस्तक के साथ ही पौधारोपण का कार्य प्रारंभ हुआ और इसकी कमान संभाली विद्यालय के वरिष्ठ अध्यापक रतनलाल जी पांड्या ने। चारों ओर हरियाली की चादर फैल गई, पौधे लहलहाने लगे, वीराना गुलजार बन गया। विद्यार्थियों की शिक्षा बाधित नहीं हो, उसके लिए सोशल मीडिया को ज्ञान संप्रेषण का साधन बनाया गया। बच्चे घर पर रहकर भी निरंतर संपर्क में रहते हुए आगे बढ़ते रहे और जब बारी आई सावधानी के व सुरक्षा के साथ छः से बारह तक के विद्यार्थियों हेतु विद्यालय संचालन की, तो सरकार द्वारा जारी एसओपी की पालना करते हुए और automatic sanitiser dispenser machine, thermal scanner, mask आदि की व्यवस्था करते हुए विद्यालय को प्रगति पथ पर पुनः अग्रसर किया गया। हम होंगे कामयाब एक दिन के जय घोष के साथ नए सूरज का नया आगाज हुआ। उन्मुक्त उड़ान फर्श से अर्श तक पुनः एक बार, बार बार, हर बार।